दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाला हूँ इन्फिनिक्स होट नाइन प्रो स्मार्ट पॉन के बारे में जो कि इन्फिनिक्स की तरप से इन्फिनिक्स होट नाइन सीरिज को इंडिया के अंदर 29 माई को लॉंच किया जा रहा है और इसका ओफिसल टीजर फिलिपकार्ट और इन्फिनिक्स के ओफिसल चैनल पर इसका लाइब वीडियो भी पोश्ट हो चुका है जिससे कि दोस्तों ये कन्फॉर्म हो गया है कि इसके अंदर आपको अराउंड 10,000 की प्राजिंग में काफी इंटरेस्टिंग फीचर्स देखनी को मिलेंगे जिनके बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ अगर दोस्तों आपका बजट 10,000 रुपय के अंडर में है और आप एक न्यू स्मार्टपोन परचेज करने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूल देखिएगा अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हल्पो लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूल कर दीजे तो चली दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसकी डियाइन और बिल्ड क्वाल्टी से तो इसके अंदर आपको मिलेगा polycarbonate का back जो की glossy gradient printing के साथ आएगा और इसी के साथ आपको quad camera setup with rear mounted fingerprint sensor देखनी को मिलने वाला है और बात करते हैं इसकी display के बारे में तो इसके अंदर आपको 6.6 inch की full HD plus full resolution display panel देखनी को मिलेगा जो की single punch all cutout के साथ आने वाला है जहाँ पर आपको selfie के लिए 16 megapixel का single punch all selfie camera देखनी को मिलेगा और इसकी screen को protect करने के लिए gorilla glass 5 का protection भी मिल जाएगा और बात करते हैं इसके camera's के बारे में तो इसके अंदर आपको rear side में quad camera setup देखनी को मिलेगा जिसका primary sensor होगा 48 megapixel का और इसके साथ आपको 5 megapixel का ultra wide angle lens, 2 megapixel का depth sensing sensor and 2 megapixel का micro lens देखनी को मिलेगा और अगर बात की जाए इसके processor के बारे में तो इसके अंदर आपको media tech helio A25 का chipset देखनी को मिलेगा जो की ठीक टाक performance दे देगा और ये 4GB, 64GB, 4GB, 128GB RAM brand के साथ launch होगा प्लस micro SD card का slot भी देखनी को मिल जाएगा और बात करते हैं सके operating system की तो इसके अंदर आपको मिलेगा out of the box Android 10 का support जो की Infinix OS 6.0 पर रन करेगा और वहीं पर अगर बात की जाए इसकी battery के बारे में तो इसके अंदर आपको 5000 mh की powerful battery देखनी को मिलेगी विद 18W far charging का support भी मिल जाएगा और इंडा box आपको 18W का far charger भी मिलने वाला है और दोस्तो इसके अंदर 3.5 mm audio jack का support दिया जाएगा टाइप C port का support देखनी को नहीं मिलेगा और जैसा कि मैंने आपको starting में बताया था ये smartphone लगबग 10.000 रुपा की प्राजिंग में इंडियन मार्केट में 29 माई को लॉंच होने वाला है तो आई होब की आपको ये वीडियो पसंद आयोगी अगर वीडियो पसंद आयो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक सेयर और इस चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे तैंक्स पोर वाचिंग दिस वीडियो एंड टेक केयर